इस बहुत आसान और healthy तरीके से जब आप भरवा करेले बनाएँगे तो आपको इतने टेस्टी लगेंगे कि आप सभी पुराने तरीके भूल जाएँगे और सब मांग मांग करके खाएँगे। तो वेलकम है आपका Samad's Kitchen में। यहाँ पे मैंने 250 ग्राम करेले धो करके लिए हैं और इनकी ऊपर वाली स्किन को खुरच करके निकाल दिया है। अब दो पीस में काटेंगे और इसी तरह से सभी करेले छिल गए हैं। अब जो बीच में से इसका गूदा और बीज है उसको संभाल के निकालना है। ऐसे निकालना है कि इनके किनारे कटे फटे नहीं और अच्छी तरह से सारा गूदा और सारे बीज बाहर आ जाएँ। इस चीज़ का ध्यान रखना है। जो सख्त वाले बीज हैं उसको हम निकाल देंगे क्योंकि वो खाने में अच्छे नहीं आते। तो और साथ में अब नमक डाल करके रखेंगे जिससे इनकी कड़वाहट निकल जाए। दस मिनट के लिए इसको रेस्ट पे रखेंगे। तो आज का स्पेशल थैंक्स जाता है अर्जुन पवार, जो कि इंदौर एमपी से देख रहे हैं वीडियो, मुजफ्फ़र अहमद कतर से और गैरी सिंगापुर से। आप सभी का बहुत बहुत थैंक यू हमारे वीडियोस देखने का और अप्रिशिएट करने का। तो यहाँ पर नमक लगाकर मैंने दस मिनट के लिए छोड़ दिया है। अब एक पतीले में पानी गर्म करने के लिए रख दिया है और 10 मिनट के बाद अब हम इन करेलों को और छिलकों को, दोनों चीज़ों को अच्छी तरह से धो लेंगे। तो अब जल्दी से आप मुझे अपनी फेवरेट रेसिपी का नाम बता दीजिए, जिससे मैं आपको भी थैंक यू बोल सकूँ। तो यहाँ पर करेले तो धुल गए हैं, अब इसके साथ साथ छिलकों को भी अच्छी तरह से धो करके और इनके पानी को कस के निचोड़ देना है। तो इस तरह से नमक लगा करके धोने से काफ़ी कड़वापन काफ़ी हद तक कम हो जाता है। अब इन करेलों को मैंने एक जाली में रखा है और स्टीम कुक करेंगे, यानी कि इस भाप में पकाएँगे इनको करीब 10 से 12 मिनट, जिससे ये थोड़े सॉफ्ट हो जाएँ। तब तक तैयार करेंगे मसाला। एक चम्मच धनिया के बीज, आधा चम्मच ज़ीरा, एक बड़ा चम्मच मोटी वाली सौंफ। मोटी वाली सौंफ का फ्लेवर करेलों में बहुत अच्छा आता है, तो ज़रूर डालें इसको। चार पांच काली मिर्चें हैं, आधा चम्मच laal mirch powder, 6-7 कलियाँ लहसुन की, थोड़ी सी हींग और ये जो है amchur powder आधा चम्मच, haldi powder आधा चम्मच और इन सभी को बिना पानी डाले हम सूखा पीसेंगे। बहुत ही खुशबूदार, बहुत ही टेस्टी मसाला ये बनकर तैयार हुआ है और बहुत बढ़िया सी खुशबू आ रही है। इसी से हमारे करेलों में बहुत बढ़िया फ्लेवर आने वाला है। तो अब मसाला तैयार हो गया है। तो अब मैंने एक कढ़ाई में थोड़ा तेल लेकर के उसको अच्छी तरह से गर्म कर लिया है। तेल के गर्म होते ही उसमें डाल देंगे कुछ मेथी के दाने और आधा चम्मच मोटी वाली सौंफ। इससे बहुत अच्छी सी खुशबू आएगी मसाले में। और एक बड़ा प्याज बारीक कटा हुआ उसको डालेंगे और प्याज को हल्का सा भूनेंगे और साथ में जो हमने ये छिलके और बीज गूदा सब धो कर के और निचोड़ के रखा था उसको डाल देंगे और उसके साथ ही इसको बढ़िया सा भूनेंगे जब तक ये थोड़े क्रिस्प नहीं हो जाते। नमक भी डाल देंगे, तो तकरीबन एक चम्मच नमक पड़ा होगा इसमें और थोड़ी थोड़ी देर तक इसको चला देंगे। तो तीन चार मिनट भूनेंगे तब ये इस तरह का हो जाएगा। अब जो हमने पाउडर मसाला तैयार किया है उसको डालेंगे और उसके साथ भी इसको एक से डेढ़ मिनट तक भून लेंगे। अब आंच धीमी कर लेंगे क्योंकि सूखा मसाला जलना नहीं चाहिए। तो अब ये मसाला भी तैयार हो गया, अब इसको थोड़ा ठंडा करेंगे। और इस बीच यहाँ पर करेलों को रखे हुए तकरीबन दस मिनट हो चुके हैं तो ये अभी सिक्सटी परसेंट तक गल चुके हैं और इतना ही हमें इनको गलाना था। अब इसको गैस को बंद कर देंगे और इनको निकाल लेंगे। तो थोड़ा करेले को ठंडा होने के बाद भी अब इसको अच्छी तरह से भरेंगे। तो बहुत आसानी से इसमें मसाला भर जाता है, बिल्कुल भी ऊपर निकल के बिखरता नहीं है। और ये देखिए इतनी आसानी से भर गया। और इसी तरह से सारे पीसेस को हम जो भी मसाला है उसको फिल कर लेंगे और बाकी बचे मसाले को इसी कढ़ाई में रहने देंगे। अब उसके साथ मैंने यहाँ पे करीब डेढ़ टमाटर लिए हैं और इनको इस तरह से इसमें लगा देंगे। होगा क्या, इससे एक तो टमाटर की खटास आएगी और साथ में डाल देंगे थोड़ा सा तेल। तो तेल अब यहाँ पे आप कंट्रोल कर सकते हैं, आप चाहें तो बहुत कम तेल भी डाल सकते हैं। और ऊपर से डाल देंगे थोड़ा सा धनिया और Kasuri methi. तो टमाटर के जो अब जूस निकलेगा उसी में ये करेले और मसाला पकेगा, जिससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा इस करेले में। तो अब धीमी आंच पर इसको पकाएंगे एक साइड करीब पाँच मिनट और दूसरी साइड भी पाँच मिनट। तो पाँच मिनट बाद ये कुछ इस तरह से पकना शुरू हो गए हैं। पानी ऊपर से बिल्कुल डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और ना ही डालना है आपको पानी। और पलट कर देंगे सभी चीज़ों को संभाल करके और दूसरी साइड से भी इसको इसी तरह से धीमी आंच पर पकाएंगे जब तक कि पूरी तरह से क्रिस्प नहीं हो जाते। तो इस तरह से करेले बनाने पे ये एक तो जब हम नॉर्मल बनाते हैं, नॉर्मली करेला बनाते हैं बिना स्टीम किए, तो वो बहुत ज़्यादा चीमड़ सा हो जाता है, मतलब उसकी स्किन बहुत टाइट हो जाती है। इसमें ये है कि एक तो सॉफ्टनेस है और दूसरा ऊपर से क्रिस्प है, मसाला अंदर तक भरा हुआ है। बहुत ही ज़बरदस्त करेले बन के तैयार हुए हैं। तो आप इनको बनाइए और मुझे बताइए कि आपको कैसी लगी रेसिपी। इन स्टफ़ करेलों को आप जर्नी में भी ले जा सकते हैं क्योंकि ये जल्दी ख़राब नहीं होते हैं, बहुत ही बढ़िया लगेंगे पूरी पराठे के साथ। तो अगर आप देख रहे हैं Samad's Kitchen यूट्यूब पर तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके जाइएगा और आप देख रहे हैं फेसबुक इंस्टाग्राम पर तो फॉलो कर लीजिएगा ऐसे ही मज़ेदार और बहुत आसान सी रेसिपीज़ के लिए daily. Thank you so much.